हलो एफ्रीबडी इस दिग्राश सिंह राजपूत वेलकम टूशल स्कूल इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सी रूट्स के बारे में वाट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वाटर वेज्ट जो है वाटर ट्रांस्पोर्ट जो कि सी रूट्स क्या है वो सारे चैनल जो कही ना कही क्या कर रहें समुत्र के रास्ते एक दूसरे को जोड़े हुए मतलब एक जगा को दूसरी जगा से जुड़े हुए तो इस वीडियो में स्पेसिविकली हम सी रूट्स के बारे में इन डीटेल पढ़ेंगे उसी तरह से संद्चर्शा उसी तरह से आपने उर्डवीडर्वय्ट रेल्वस डिस्ट्रिवूशन समझा इस वीडियो में सी रूट्स यहांपेश्ट जिस वीडियो Unacademy एप Unacademy एप जरूर से डाउलोड कीजिए यहां पर आपको भॉह सारे ढ्रेटेटिकर्स मिलेंगे आप यहां पर नोटस डाउनलोड कर सकते हैं अपर प्टीएफ रहता है डाउनलोड करने के साथ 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 सपेशल क्लासे में जॉइन कर सकते हैं देख सकते हैं कि क्या सारे features हैं raise the hand ठीक है अपना आप doubt clear कर सकते हैं quiz होते हैं पोल्स होते हैं इन सभी features को आप absolutely for free explore कर सकते हैं और unacademy plus और iconic पर maximum discount पा सकते हैं using the code DIGRAJ दिगराज चलिए आगे बड़ते हैं तो आप सबसे पहला सवाल याता है सीट के ड्वांटेज क्या हैं पहली चीजह चीज यह बनाने नहीं पढ़े हमें क्यों जैसे यह यह गरतादा आप ऊच нравится सभी तरफ चारों तरफ के पानी पानी है Prinzip हैं तो आप यह बहुत easily traversable है आप कहीं भी किसी भी direction में क्या कर सकते हैं ट्रैवल कर सकते हैं और यहां पर आप ट्रैवल करेंगे तो आपको जैसे रोडवेस को मेंटेन करना पड़ता है वहां पर जादा रेत इखटता ना होनी तो गाड़ी स्लिप मार जाएगी ठीक है मेंटेनेंस रहता है टोल टेक्स वगरा यह सब कुछ सीवेस पे वाटर बेस्ट पुत्र जाता मेंटेनेंस नहीं रहता है पान ही है डालो अपनी ना और निकल जाओ भेहते भेहते ठीक है तो यहां पर वही बताएगा एक एडवांटिज का इट स्मूथ हाईवेड ट्रावर्सिबल इन और डारेक्शन विट नो मेंटेनेंस कॉस्ट ठीक है इट्स ट्रांस्वर्मेशन इंटू रूट वेवाई सी गोइंग वसल्स इस इन इंपोर्टेंट डवलप्मेंट इन हुमन एडप्शन तो दी फिजिकल इन्वर्मेंट अब क् इन उस पानी का उन सीवेस का सी रूट्स का इस्तेमाल करना ट्रांस्पोर्टेशन के लिए यह बहुत बड़ा आपने आप में हुमन सिविलाइजिशन का डवलप्मेंट दर्शाता है इसमें जितना सामान आप एयरवेस के त्रूरे जाओगे ना तो आप एकदम कंगाल हो जाओगे इतना ही सामान आप लेंड रांपोटेशन के थ्रू ले जाओगे टाइम भी जाते लगेगा कोस्ट भी जाते लगेगी लेकिन इन टाम्स ऑफ वाल्यूम ऑफ गुड्स ठीक है वाटर वेज इस दी चीपेस्ट मीनस ऑफ ट्रांस्पोटेशन यह उसका सबसे बड कॉंटिनेंट बड़े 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 उससे इंडिया को सामान आना है अब यूससे इंडिया आप एरवेस के थ्रू लाओगे इतना सामान लाने में वहीं बोल रहें कि पूरे ट्रंप के और जो वाइडन के सब के पैसे खतम हो जाएंगे लेकिन क्या होता है मर्चंड न बस उतारो समुद्र जहां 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 जो है समुद्र में उतारो चले चलो अब बात करें तो क्या है मॉडन पैसेंजर लाइनर्स शिप्स और कार्गो शिप्स रडार वायर्लेस और निविगीशन एड्स पहले तो चप्पू चलाना पढ़ते थे याच होता था तो उसमें बड़ा सा कपड़ा बाम देते तो हवा के सारे बैकर निकल जाता था लेकिन आब ऐसा नहीं है आज आज के समय में आपको जो मॉडन पैसेंजर लाइनर्स रहते जिसमें अबने पाटी बाटी मूवी में हो रही होती है क्या वड़ी शेंपेन का ग्लास रहता हाथ में और उपर चारो तरफ से ऊपन शिप रहता है कार्गो तो वह पैसेंजर लाइनर्स हो गए कार्गो सिप् आज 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 से शायद 20 साल बाद हम और पता नहीं कितने अडवांस हो जाएंगे भी नवर नू तो वहीं चीज़ आपे बताएंगे क्या कि जैसे चैंबर्स फॉर परिशेबल गुड्स टैंकर्स इस्पेशलाइज शिप्स यह सारी चीजे से भी आपको क्या देखने को मिलता है कि आपने देखा होगा ना कि पहले हिस्ट्री की क्लासे सब आपने पढ़ा भी होगा और क्या पहले जो एनिमल्स को ट्रांसपोर्ट किया ज सारी चीजी होता है तो उसे अब क्या किया जाता है उसे रेफ्रिजरेटेट रखे यह जो लंबी जर्णी होती है किस चीज की समुद्र के रास्ते उसके लिए वह क्या सकते हैं कि सूटेबल बन जाता है समझ मैं आप तो इस तरह से विद्धी डेवल्मेंट ओफ रेफ्रि हो रहा है कि कार्गो हैंडिलिंग जिसे अगर आप देखेंगे तो बड़े बड़े पोर्ट से मुंबई हो गया चनी हो गया हमारी कंट्री कुछ ऐसे पोर्ट से जहां पर आपका देख रहे हैं बहुत आसानी से बल्क में जो वॉल्यूम आप गुड्स आ रहा है जो कि बह स्प्रेड़ है तो वह चीज़ आपको समझ्झा होगी कि वल्डवाइट जो स्प्रेड है मेजर सी रूट का वो कुछ इस तरह का है यह नेटवर्क में जिसे अलग अलग तरह से बताया गया है आपको कितना विजिवल है लेकिन आपकी पुक कही मैप है तो जिससे आप यह स्पूर्टेशन नाथन एट्लांटिक सी रूट्स के घरम बात का है नदन आत्लांटिक सी रूट्स न के घरमबात का है लाइज तो एक्लांटिक से रूट क्या है देखो तो एक्लांटिक ऊश्यन आप जानते है यह रहा आपको युएस से बगर वाला पूरा पार्ट जोड़ दिया और इदर क्या है पूरा पूरा फोरा वेस्टन यूरोप जोड़ दिया यह तो यह वाला जो रूट है बसीकली को मिलता देखो यह से लंदन हो गया पनामा वह टो यह वाला पूरा रिजन है आपको क्या क्या मिलेbalanced यह पूरा नॉर्थ इसटन यूरोप नॉर्थ वेस्टन यूरोप नॉर्थ वेस्टन यूर्ट्र यह वाला पाट यह जोड के रखता है वाला सी रूट ठीके थी ड़्हें ड़ने कणिट बय। Northern Atlantic Sea Roots is that clear the foreign trade over this route is greater than that of rest of the world combined अब क्या होता है पूरे वल्ड में जितना ट्रेड नहीं होता है उससे ज्यादा क्या होता है foreign trade इस रूट के उपर होता है क्योंकि मैंने बताया है highly industrialized regions जो उनके वीच में करेक्टिविटी डेवलप होरी है यहां पर ट्रेड एक ट्रेट जो है इस रूट के थूमूव होता है दिस प्रूएट इस रूट इस रूट इस रूट की इच्ट इमोटेंट इस इन दी वर्ल्ड त्यकोड अधर विजियस्ट इन अदर वाइस छिविसे अगछ खुरा करें देखेंगे तो सि में जो बिक ट्रंप कहा जाता है वे इसे ही कहा जाता है क्यों और चे तो सिटर्फ से लेशिए झाडेब ट्रेट ट्रेट प्रोटर वाले चिंगे जितने भी क्शाए करें करें तो तो बहुत भैतरी तरह से क्या है पार्किंग वार्किंग के विवस्ता उत्तम है अगला देखें तो इंडियन ओशियन से इंडियन ओशियन तक जोड़ा हुआ है ठीक है अब यहां जिसे अगर आप देखेंगे तो आपको एक बेसिक थोड़ा सा डाइग्रमेटिक एक्समेश से निकल के पूरा अचरफ पूरा तक ये अपका क्या जाएगा मैरी इंडियन ऊश्ट्रूच बहुत जादा है कि इस सिग्निफिकेंस बहुत जादा है बहुत जादा ऐसे कि इसने क्या कर दिया वर्ल्ट में ट्रांस्पोर्टिशन को ट्रांस्पोर्टिशन के बहुत बड़े डिस्टेंस को रिद्यूस कर दिया था कैसे मैं समझाता हूं अभी देखू तो इस सी रूट पासेश थूदी हाट और वर्ल्ट एंड सवव्मोर कांटिशन पीपल टेन एनी अधर रूट और सिंगापूर ऑर सम उप इंपोर्ड़ें और भी तो पूर्ट साइड यहाँ पर पूर्ट साइड के बाद में क्या है? पूर्ट सायड एंट अधन मुंबई पूर्स एडेन निकला है पूर्स आड एडन के आध में मुंबई हो गया आपका मुंबई के आ लिए जो तो मेजर इंपोरन न कितने सारे इंपोर्टेंट वीदार जो जो आपी नाम बतायान आपको पॉर्ट साइड हो गया एड़न हो गया मुंबई हो गया सिंगापूर हो गया कोलंब और यह ऐसे पोर इसे बहुत जादा एक्क नोमिक सिंपिकेंस है ठीक है वल्ड़ इनका लौहम आना जाता तो इन सारे पोर्ट यहां यहां बने पता है जब स्यूस कैनल बनाए गई गई यहां बनाए गई स्यूस कैनल मतला मेडिटीरिनन सी को रेट सी से जोड़ते हूँ से जोड़ते हुए सीधे अब क्या होता आपका डिस्टेंस अब आपका डिस्टेंस यह हो गया आपका डिस्टेंस इत्ता रिड्यूस हो गया ठीक है तो इसने टाइम कॉस्ट हर चीज़ बताईए आगेस से इसका फायदा यह रहा कि सीज़ के नाल इस तरह से क्या कर दिया डिस्टेंस को बहुत ही जादा डिडियूस कर दिया वही पॉइंट यहां पर बताया गया तो इस ग्रेटली रिडिउस दिस्टेंस और टाइम चीज़ रहा के के पॉफ गुढओ के क्वाफ गुढओ यह रहा यह रहा यह शूर तो पहले ऐसे आ पड़ाता था यहा चाहिपनी नासता होता था फिर उसके बाद मा आगे बढ़ते थे ठीक है तो उस रास्ते को डिजूस कर दिया पूआ स्यूस के नाल ने ऐसा समझ मैं समझा दी आपको North Northern Atlantic समझा दी नपल्ट्रांटेक में इंडिया जो वह बड़ता हुआ है तर्टीर से इंडिया अगला जो आता है अगला सी रूट जो आता हमारा वाता केप और Mr. सी रूट आप कभी कभी क्या है लोगों कैसे बोलते ना कि मंजिल से ज्यादा जरूरी रास्ता होता है जिनको रास्ते में वह लोग इस रूट से जाते हैं इस पेडिए वेश्ट अफ्रीका सौ्थ अफ्रीका साओट इस्ट एसिया और कमर्शली अग्रीकल्च अंडिक अग् पूरा नीचे से मतलब कमर्शल ली कमर्शल ऑस्टिलिया नुज़ेंड ही तो यहां से अग्रिक्ट्ट्स को ले जाना यहां से ना यहां से यूरोप और और तो उस तरह से क्या है यह वाली जो कनेक्टिविटी है यह एक रूट भी है इस रूट का नाम क्या है क्योंकि यहां पे आप साथ अफ्रिका में यह जो पॉइंट देखोगे रहा है तो यह के पूरा का पूरा एसा रूट है हमारा सब्सक्राइब फिर क्या है वाल्यूम ऑफ यहां से जो वेस्ट आफ्रिका जिस चीज के लिए जाना जाता है मिनेरल से बगेरा थोड़ थोड़े वह सारा सब कुछ आपको इस रूट में ट्रेड होते हुए देखने को मिल जाएगा इस रूट से यह सारी चीज़े ट्रेड की जाती है समझ में आया अब क्या है इस यह नदन अत्लांटिक सी रूट था अब इधर आउगे तो क्या है सद Manuel अंट्लांटिक सी रूट में क्या जाएगा सदने ट्लैंटिक सी रूट में वेस्ट ऊफरीका हो गया आपका वेस्टन यूडोप वेस्टन-इूडोप हो गया इसकी इस साउठ अभी से है जैसे ब्रजील अर्जेंटीन आप ये ंखर देख रहे है और तूह वहां से पूरा पूरा ट्रांश्पोटिशन कहां बैश्टन यूरोप के सब्सराइब से परफ में अधिसर्ट this sea route is another important one crosses the Atlantic Ocean which connects the West European and West African countries with Brazil Argentina or go in South America the traffic is far less on this route because of the limited development and population in South America and Africa अब जितना ट्राफिक आपने नदन Atlantic Sea Route पे देखने को मिलता है आपको Mediterranean Indian Ocean Sea Route पे देखने को मिलता है न उतना ट्राफिक आपको इस रूट पे देखने को नहीं मिलेगा कारण सिंपल सा ही है कारण क्या है कि आपको इतना इतनी ज्यादा पॉपुलेशन नहीं देखने को मिलेगी क्या है यहां पे कुछ इंडस्ट्री ब्रजील और अर्जेंटीन वाले पार्ट में तो वहां से थोड़ा सा वॉल्यूम जो है ट्रेट का बढ़ जाता है देरिस अल्सों लिटेल ट्राफिक और रूट बिट्विन रियोटी जनेरियो एंडी केप टाउन विकॉस बहुत सा बढ़े ट्रेड करें तो ट्रेट कहाँ होगा कि जहां किसी चीज का सरप्लस होगा जहां किसी चीज का डफिसेट की जगहा चले जाएगा समझ जाया तो दुस वह चीज रहती है और अगला देखें नौर्थ पैसिफिक सी रूट अब पैसिफिक और आगए सब्सक्राइब करके पैसिफिक और गे चलते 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 वह चिंगे तो इस तरह से नौर्थ पसिफिक और सौथ पसिफिक दोनों में अलग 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 मिलजाएगा डेवलप्मेंट देखने को मिलेगा तो पहले हम बात करते हैं नौर्थ पैसिफिक सी रूट की तो ट्रेड अक्रॉस दी वास्ट नौर्थ पैसिफिक ओशन मूज बाइ सेवरल रूट्स विच कनवर्ज होनो लूलू जी के अब होनो लूलू क्या है यह समझाता हूं आपको पैसिफिक ओशन में होनो लूलू करके आइलेंड है यह इंपोर्टेंट डेस्टिनेशन मनता इस पूरे के पूरे नदन पैसिफिक सी रूट जो है उसके लिए उसके लिए जैसे आप आपको पता होगा कि बीच में धावा है वह क्या बन गया है वहां सारी बसे रुखती ह है जिसका काम क्या है कि नदन पैसिफिक ओशन में जितने भी नदन पैसिफिकैज से उन्हें कनेक करता है वह ठीक है अगर आप बात करते हैं आप तो टीक्रेक रूट अनदी ग्रेट तरकर लिंक्स वैंकोवर योगोहाम और डिदूशन्ट्स का मेंज तो ऑगर आप इसको इक दम मतलब आराज का तो फिर उपा निकल जाएगा यह रास्ता आप नहीं क्या बहुत जाना पड़ता इदर से इसे तो वह वह सब्सक्राइब कर दिया साथ-साथ-स-स- सी-रूट्स-स- व्यंक्ष ऑफ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ-फ तो वेस्ट आफ नोर्थ अमेरिका यह सारे पोट्स ठीक है और एश्या की यह सारे पोट्स जैसे शांगाई होंग कोंग योकोहमा शेंगापूर इन सब को जोड़ दिया वैंकोवर सैन फ्रांसिस्को ठीक है पनामा होनुलूलू इन सब ने सबने तो यह पूरा का पूरा तो उस तरह से चीजे आप जो भी पढ़ते हो ना तो सिर्फ उसे वहां पर सेक्लूजन में मत पढ़ा करो असोसीट करा करो ठीक है तो दीज आर वैंकोवर सियाटल पोर्टलेंट सेंट फ्रांसिस्को एंड लास एंजलिस ऑन दी अमेरिकन साइट तो यह सारे अमेरिकन पो ठीक है यह घरा बहतर रहेगा कि नौर्थ पैसिफिक सी रूट जो वो किनकिन को जोड़ता है अब आते हैं साउथ पैसिफिक सी रूट से क्या सभिवें आता है अगर बात करें तो जो नौर्थ में था उसके नीचा जाओ साउथ में अगें होनोलूलू जो है ना आपका त तो ये जो South के पूरे के पूरे ports हैं, port cities है, important coastal areas पे, वो सारे connect होते हैं, South Pacific Ocean Route के तुरूट, ठीक है, तो this route connects Western Europe, Western Europe हो गया, Western Europe, and अच्छा Western Europe कहां से आ गए है है हम पे, तो यह देखो, यह लंदन से जो Western Europe है न यह Panama Canal है यहाप जैसे श्यूस के नल बता है था मेंदे, तो वैसे पनामा कैनल बनने से भी बहुत फाइदा है अब इस यूज कैनल और पनामा कैनल दोनों को पढ़ेंगे हम ठीक है तो वैसे ही क्या है कि पूरा घूम के जाना पड़ता था अब पनामा कैनल जो बन गया है नौर्थ अमेरिका साथ अमेरिका के बीच में तो वेस्टन यूरोप अंड नौर्थ अमेरिका विथ ऑस्टेलिया न्यूजिलेंड और इस्केंट पैसिविक आइलेंड पनामा कैनल इस रूट इस अल्सों यूज़ रीचिंग हॉंग कॉंग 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 फिलिफिन इंडोनिशिया इन सब को करने करने के लिए इसका इस इस रूट का इस चोड़ के रखा है पनामा सेटनी कैसे मैप पे देखो यह पनामा कैनल से लगा आप आस्टिलिया तक यह यह जो डिस्टेंस ही कितरा डिस्टेंस है यह ठीक है ट्वेल थाउजन किलो मिटर होनोलू वीच में क्या बन जाता है चाहे नास्ता पानी के लिए डेस्टिनेशन बन जाता है यहां से ब्रेक वाला एडिया ठीक है यह कहानी थी आब आते हैं मैंने आपको पूरे रूट्स बता दिए इंपोर्टेंट जिसे अलावा जो गूंफिर के जाने का मजा आता है लोगो को तो क्या है के गुड़ों के अपने पड़ने पड़ दिए इसके अलाव आती है कि 2 रास्ते हैं आपको यहां से यहां जाना है तो दो रास्ते होगे तो कोस्टाल शिपिंग मतलब क्या है और इक अदिकतर क्या है लोग जैसे आप क्रूज चलता है किद रहे थे श्यैंपिपन के वाली पार्टी उसमें देखने है दिखते तब इस तरह से क्या है चीज होती इसके एडवांटेश क्या है वो भी सिंजाता हूं मैं तो कोश्टल सिपिंग इस ओविए सब्सक्राइब इस चीपर मोड नो डाउट वाटर ट्रांस्पोर्ट चीपर मोड है ठीक है वन कंपेड विदी लैंड ट्रांस्पोर्ट तो अगर मान लोगे बहुत सारा रूट्स कनेक्ट डिफरेंट कंट्री इस कविनियंट मोड अफ्रांस्पोर्टेशन अलॉंग दी कोस्ट लाइन तो कोस्टल सिपिंग कोस्ट लाइन के मतलब पैरलल पैरलल क्या है ट्रांस्पोर्ट करना तो एक बहुत अच्छा अल्टरनेटिव होता है जैसे यूएसे क अगर आप देखोगे संजन स्टीट्स क्या होता है जैसे संजन वीजा मिलता है नहीं तो यह जो सारी यूरोपियन वेस्टर्न यूरोपन कंट्री जहें तो अब यह क्या है इनका सारा कोस्ट लगा हुआ है तो लैंड ट्रांस्पोर्टिशन में क्या बीच में कोई सी आ ग संजन स्टेट्स इन यूरोप आर मोस्ट सूटेबल प्लेस फॉर कोस्टल सिपिंग करेक्टिंग वन मेंबर कोस्ट विद दी अधर तो वह सामान जमीन के रास्ते पहुंचाने की प्रिफर करते हैं कि वाया सी रूट ही पहुचा दिया रहे है तो कोस्टल शिपिंग इंप कुछ दिक्कत है तो लेकिन यहां क्या है यहां जिस अगर आप देखोगे तो अगर प्रॉपरली डेवलप किया जाए कोस्टल शिपिंग को तो उससे आपको क्या मिल सकता है बहुत बड़ा एडवांटेज मिल सकता है वहीं मिल सकता है कि आप क्या कर सकते हो जो कंजिशन टो कोस्ट्ल शिपिंग के बाद में एक और इंपोरॉडण चीज वह है मतलब कि कुछ नहर है आपके घाओं है क्या है तो स्यूच कैनाल है और बारे में समझते हैं और तो इसक्राइब नविकेशन चैनल्स और वाटर रईस विश्ण से जैसे द्वेच जैसे स्यूच कैनल और पनामा कैनल तो स्विस्क आप समझा तो यहां है बैर में सबस्यक्राइब करने में पड़ने वाले हैं आगे इसловय सी रुट्स में kya-kaρα पढ़ पढ़ा एक जीविश्टल शिपिंग के बारे Hadh आइप कर लिए जाई आजब पैसह आप डेखोगे तो मेरा नौत ओटस्यायां यहां पे आपको अपने डॉट करके परनामा सीटी से कोला। MEME के बीच में क्या कर लिए पानामा के लिए है इसको और वाला घ् Score अपकर कि यहां पे तरह से सब्सक्राइब करेब और ऐसी सब्सक्राइब अब पोट साइड के बाद में यहां तक आया यह गलफ ऑफ और यह पूरा कपूरा ऐसा स्वीज कैनल बना हुआ यहाँ पे चलिए स्वीज कैनल के बारे में में कुछ फैट्स वगरा आप देखते हैं समझते हैं क्या है स्वीज कैनल थो इस चैनल इजिप्ट में बनाया गया था बिट्विन पॉर्ट साइड इन दी नौर्थ एंड पॉर्ट सुइस जो है यहां इनके बीच में आपने क्या करा एक कैनल कंस्ट्ट किया ब७ूरा ऐंडिया जाना पड़ता है इंडिया जाना पड़ता था इतना समय गूं के जाने से बहतरीं क्या है कि यहाँ पर थोड़ा कुछ area है अगर ये सियूइस के नाल बनाली जाए तो दिस्टन्स कम अ तो ये विचार के साथ में 1869 में स्विज के नाल कंस्टक की जाती है पोर्ट साइड और पोर्ट स्यूस के दीछ में और ये गल्फ उप स्यूस का आगे रेड सी जो है ये वाला पाट तो इन्हें जोड दिया और से वेस्ट और इस्ट जुड़ गया बहुत आसानी से समझ आया वो कहारी रहती इट गेटवे टुदी इंडियन ओशियन और रिडियूसस डायरेक्ट सी रूट दिस्टेंस बिट्वीन लिवरपूल और कोलंबो कंपेट टुदी केप ऑफ गुड होप रूट ठीक है अब क्या है यूरोप को एक नया गेटवे मिल गया इससे कैसे कि इसने इंडियन ओशियन को इंडियन ओशियन का क्या कर दिया सी रूट से डिस्टेंस बिल्कुर रिडियूस कर दिया लिवरपूल और कोलंबो के बीच में कंपेट टुदी केप ऑफ गुड होप रूट ठीक है यह पॉइंट समझ मैं कि जो घूम के जाना पड़ता था बहुत जादा कर दिया सब्सक्राइब अगली चीज़ का है इस अगली चीज़ के लिटाव लॉक्स विच इस अब बन सिक्टी किलो मेटर एंड एलेवन टू 15 मीटर डीप अब विडाउट लॉक्स क्या है यह बड़ी समस्या है कि आगे आपको पनामा बताऊंगा तब लॉक्स इन पनामा कैनल सुवर्क तो वह विजुलाइजीशन सब्सक्राइब अच्छी से समझ में आएगा मतलब लॉक्स का मतलब दरवाजे रहते हैं यह दरवाजे लगा लिया इधार से पानी आंदो तो पानी नीचे से बढ़ता है तो शिप क्या करती है बॉएंसी फो लागे पानी के स्तर जो सी लेवल के बराबर लागे दीरे आगे खिसकाते है किसको शिप को तो पनामा कैनल में वह क्या करना पड़ता है ऐसे रुक रुक के जाती है लेकिन यहां पे असा नहीं तो शिद्ध की कहानी चलती है यहां पर ठीक है क्यूंकि लॉक्स सिस्टम न आप रहता आपको रिक्कत नीए उपर नीचे रहता तो आप ऐसे जाते हो ना लेकिन आप शिप तो यह सकती कि उपर नीचे ऐसे जाएगी तो उसको तो एक लेवल चाहिए रहेगा तो आपको वहां लॉक के दरवत नहीं पड़ती है एक सो साहाट किलोमीटर लंबी कैनल ह है गयारा से पंदना मिटे डीप है जिसमें आराम से हैवी से हैवी वसल्स जो है क्या कर सकते हैं सेल कर सकते हैं ठीक फिर कहता है अब बनाया तो नहीं कि हाँ सब कुछ प्रीम है यहां क्या दिक्कत होती है यहां दिक्कत ही होती कि जो टोल टेक जो लगता तो टोल्स आर सो हैवी देट सम फाइंड चीपर तो गो पाई लॉंगर के रूट वेरेवर दी कंसिवेंट ली कंसिवेंट डिले इस नॉट इंपोर्टन मतलब जो इस्तिती तो टोल बहुत जादा है यहां पर टोल बहुत जादा है लगता है दी रेल्वे फॉलो टी कैनल टूस ठीके एंड फ्रॉम इसमाइलिया देर देर इस अब रांच लाइन टू काई रो का एजिप्ट में जिसकर आप देखोंगे ना तो कितर गया हां यहां यहां पर आप द करती है इसमाइलिया इन पाउंट को बी करती ताकि कि यहां के जो कंट्री इजिप्ट बगए रहा तो वह इन कैनल्स का मैक्सिमम क्या ले पाए बैनेफिट ले पाए समझ मैं मेरे ने बात यह हो गया उसके बाद में क्या है इसका बास मैं नवीगेबल फ्रेश्वाटर ग इसमाइलिया टू सप्लाइब फ्रेश वाटर टू पोर्ट साइड अब क्या बता क्यूंकि कैनल को आप अगर जैसे देखो गया तो कैनल में समस्या यह रहती है कि वह है सी लेवल के पाने की कमी भी आ सकती है तो कंटिनेस ब्रजिंग आपको नाहिल रिवर के थू भी देखन सब्सक्रा liksom नार्थ अमेरीका और यह अमार्थ अमेरिका और सब्सक्राइब करते हैं इस यह स्रीलंका और यहां पर और great in Japan अगर कोई पानी के धार दो लेंड मास को Simmons करती तो स्ट्रेट कहलाती कि अगर azione doisमीन को जोडता है जilippe कहलेगा क्या क्यां इस तमस्थ कहलाता संप धियां रखना तो अब यहाँ अपस में जोडता है यहां पर कैनल बना हुआ पनामा पर आपको अलग अलग जगह है जैसे यह रहा यह रहा कोलोन फाइन यह इदर चले जाओ इदर आपका साथ आमेरिका यहां पर आपका आपको का नौर्थ अमेरिका तो आप देखो यहां पर को लोन है पनामा सिटी है इन दोरों के भीच वी जैसे लेक वगेरा भी आ लेके रहे हैं तो लेक के रास्ते नहीं जरुबत पड़िए वहां वहां क्या क्या लोग बना दीह चाह एकनल स locks kiss जो एको सिस्टम समझाया लेकिन यह पानि क्या है पानी में रहता है कि वह सिखिए उसपे वेसल्स जो है बड़े बड़े श्रिप सेल करके आगा जा सके तो लॉक्सिस्टम में कहता इї पीर यहां गीट लगाया अब अंदो पानी ठीके पानी आएगा तो यहां लेक है तो वह इधर की तरफ क्या हो जाएगा आगे की तरफ आपकी खिसक जाएगी आप गेट खोल दोगे यह पानी पूरा आगे पीछे इस तरह से निकल जाएगा तो फिर क्या हो जाता है कि आप पानी का ही इस्तमाल करते हैं क्या करने के लिए रास्ता बनाने के लि लिया और वहां पर क्या कर दिया यूस गवर्मेंट ने यह पनामा कैनल बनाई था कि उन्हें दिख रहा था कि कमर्शल यह डिस्टंस रिडियूस कर देगी तो इसकी सिग्निफिकेंस रहेगी टोल वोल से पैसा कमाएंगे पैसा ही पैसा होगा पाप वह या उस ताइप की स् किलोमेटर बारा किलोमेटर का एरिया जहां पहुत ज्यादा खुदाई करना पड़ी जेसी बीटो जहां पर एंट्रिंट इस तरह से क्रॉस करती है तो 26 मिटर अप एंड डाउन होते हुए क्या जाती शिप्स आगे जाती है अपन टुद धीज लॉक्स बीफोर पहुशने से पहले यह इस तरह से कहा है अलग अलग six locks के थू पानी का इस तर जो है उससे उपर आगे नीचे ऐसे खिसकता खिसकता आगे जाती है और इस तरह से वह अट्लांटी कोशन से पैसिफिक कोशन में डूपकी लगाती है तो यह थी पनामा कैनल अब पनामा कैनल के अब बात करें तो इट शॉटन दिस्टेंस बिट्विन नुव यॉऔर एंड सेंट फ्रांसिसको थी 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 थाउज़न किलोमेटर वाइसी क्या से तो नुव यॉर्क और सेंट फ्रांसिसको यहां समुद्र के रास्ते मतलब जमीन के रास्ते चले जाओ पहले देखा कि पहले तुसे इस फाइदा होगा नियू यॉर्क से वह सीधा क्या करते हों ने तेरा किलोमेटर का डिस्टंस कर दिया तेरा साउथ अमेरिका यह तो सब्देख कर चलते कि यहां इंड सब के बीच में distance reduce हो गया map लाओ देखो सब के बीच में कैसे पहले इनको भी ऐसे घूम के जाना पड़ता था यूरोप से यूरोप से लोगों को ऐसे घूम के जाना पड़ता था ठीक है अगर आप एशिया की बात करोगे तो पहले क्या था एशिया में जिसे आप जाते थे एशिया में भी आपको क्या है एसे घूम के इदर साउथ अमेरिका यहां आ जाएगा यह साउथ अमेरिका तो साउथ अमेरिका के चक्कर काट के जाना पड़ता था ठीक है तो हर सेंस में कि वेस्टन यूरोप और वेस्ट यूएस से का distance reduce हो गया एशिया की connectivity जो है एशिया था चैंड अब सब्सकिंद्स यूएस नो डाईट से का सीमेरिकान सीमेरिकाद गौघए इस चैंड से चैंड अरट टिदयुक्टा यह थी महीं टुरोफ पहां वड़ा शुमीशन लता संवह आया तो लॉप तो आपने सारे शीरूटस पढ़े शिपिंग के बारे में पढ़ा अब हम नेक्ट वीडियो में इनलेंड वाटर में जानेंगे सम्झेंगे इनलेंड वाटर वीडियो में पढ़ते हैं वाइन उन्ञेख व्सक्वcorक्षा वह सब्सक्राइब कर देवा क्षिए बिन खंटेख रेंग के लिखनी टुगते निन सिन अस्ट चे elabor गडियर तंट्स रिंख Aww इसे शल्था संट तियर कैंग क Multip comport थैड का धिजर की थे